ओके, सो इस वीडियो में हम गंगा की Left bank tributaries देखने वाले हैं, Left bank जल सहायिका देखने वाले हैं। और इस ये लास्ट वीडियो रहेगा, ये इसके बाद Ganga drainage system जो है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। मैं ये बता देता हूँ कि अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया है। सो, सबसे पहले वीडियो में हमने ये देखा था कि बेसिकली गंगा का ओरिजिन कैसे, गंगा बनी कैसे। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, ये मैंने डिस्कस कर चुका है। यहाँ पर ये इस देवप्रयाग पे क्वेश्चन बनेगा, कहाँ से कहाँ मिलती हैं, ये मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, तो इसको आप देख सकते हैं। पहला पार्ट यही था। ओके, then second part में मैंने ये डिस्कस किया कि आ, इसकी राइट बैंक tributaries क्या हैं, जिसमें मैंने आपको पढ़ाया चंबल पढ़ाया, सिंध पढ़ाया, और ये सारी सारी जितनी भी आ, इसकी राइट बैंक tributaries हैं मैंने वो पढ़ा दिया है। ओके, सारे क्वेश्चन डिस्कस कर ली कर दिए हैं जो आ सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि मैंने मेंशन किया है आ, कब आया है, बट मैंने ऑलमोस्ट सभी कुछ डिस्कस कर दिया है। सो लास्ट वीडियो में हम ये देखने वाले हैं कि Left bank tributaries क्या क्या हैं। सो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो फर्स्ट रिवर है आपकी रामगंगा। रामगंगा क्या है? Left bank tributaries है। लेफ्ट कैसे होता है एक बार और बता देता हूँ मैं। ये गंगा है, तो गंगा जब इस डायरेक्शन में चल रही तो गंगा के अगर हिसाब से देखेंगे तो आपको ये पार्ट जो पड़ेगा वो लेफ्ट में पड़ेगा, ये पार्ट जो पड़ेगा वो राइट में पड़ेगा ना, इसलिए ये Left bank tributaries हैं। रामगंगा देखते हैं सबसे पहले। तो रामगंगा कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड से निकलती है। उत्तराखंड में स्पेसिफिकली कहाँ से निकलती है? दूधा टोली रेंज। यहाँ पे लिख लेना, मैंने लिखा नहीं है, हाँ जब नोट्स मिलेंगे तो शायद ऐड कर दूंगा मैं। ये रेंज है, ठीक है, दूधा टोली रेंज है। डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट जो है आपका वो पौड़ी गढ़वाल है। और जो ग्लेशियर का नाम है ना, ग्लेशियर का जो नाम है हिमनद, ग्लेशियर को हिंदी में कहते हैं हिमनद, वो नामिक ग्लेशियर है। तो ये समझ में आ गया होगा ये कहाँ से निकलती है? उत्तराखंड से निकलती है, उत्तराखंड के ईस्टर्न पार्ट से निकलती है, ठीक है। और ये कहाँ से निकलती है? दूधाटोली से निकलती है, जो कि रेंज है, श्रेणी है जो कि, ठीक है। और पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट है, नामिक ग्लेशियर है। ओके, यहाँ से निकलने के बाद ये पहुँचती है जब बॉर्डर पे, जब बॉर्डर पे पहुँचती है तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बनाती ये रामगंगा रिजर्वियर बनाती है, ठीक है, रिजर्वायर बनाती है, रामगंगा रिजर्वायर मतलब राम रामगंगा जलाशय बनाती है। उस उस जलाशय के जस्ट लेफ्ट में आपको मिलेगा Jim Corbett Corbett national park मिलेगा ना। तो ये नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और नेशनल पार्क जब पढ़ेंगे तभी मैं रिवाइज़ करा दूंगा, बट ये इंपॉर्टेंट है। ये आ, इंडिया का ओल्डेस्ट है, आई थिंक 1936 में इस्टेब्लिश हुआ था, एक बार चेक कर लेना इसे, है ना। 1936 के टाइम पे इस्टेब्लिश हुआ था। और ये इसको, उसका पुराना नाम क्या है? हेली नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है ना। तो Jim Corbett Corbett national park का किसके लेफ्ट में है? पहली बात तो याद रखना है कि रामगंगा के लेफ्ट में है ना। ओके, सो राम रामगंगा यहाँ से बॉर्डर से निकल के पहुँच जाती है यूपी, ठीक है, यूपी पे पहुँचेगी। याद रखना है, यह मैंने लिख दिया है इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। इसका पुराना नाम जो है रथवाहिनी है, ठीक है। तो याद रखना है रथवाहिनी किसका नाम है, ये आ सकता है। रथवाहिनी किसका नाम है? रामगंगा का ही नाम है। ओके, रामगंगा ऐसे ट्रैवल करने के बाद बरेली क्रॉस करती है, यूपी में है।
जगह के नाम इसलिए बता देता हूँ, इतने तो इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिटीज़ क्या बोलते हैं, रिवर के किनारे, रिवर के जो बैंक में जो सिटीज़ हैं वो भी इंपॉर्टेंट रहती है, पर उसका पूरा अलग क्लास ही ले लूँगा मैं, उसका पूरा अलग पढ़ा दूँगा, ठीक है। तो बरेली हो गया, बरेली से क्रॉस करने के बाद ये पहुँच जाती है कहाँ पर, गंगा में मिल जाती है, गंगा को मीट करती है राइट बैंक से। कहाँ पर मीट करती है इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैंने डाल दिया है क्योंकि पूछ सकते हैं ना आप। तो फर्रुखाबाद में, फर्रुखाबाद एक्चुअली दूर है, तो यहाँ ये जगह इंपॉर्टेंट उतनी नहीं है, ठीक है। इब्राहिमपुर है, नियर फर्रुखाबाद है, ठीक है। तो होपफुली ये समझ में आ गया होगा कहाँ पर मिल गई रामगंगा। उत्तराखंड से आपकी निकली है, उत्तराखंड से कहाँ पर मिल गई, फर्रुखाबाद के पास मिल गई, किससे, आपकी गंगा से मिल गई है ना। रामगंगा का पुराना नाम क्या है, रथवाहिनी है। तो होपफुली ये समझ में आ गया होगा। इसमें याद रखना है जिम कॉर्बेट इंपॉर्टेंट है, इसलिए जिम कॉर्बेट याद रखना है, इसी रिवर के लेफ्ट में, उत्तराखंड में है, ठीक है, बॉर्डर पे है, okay. One more thing, if you like it then don't shy to share it. अगर आपको पसंद आता है तो आप इसको शेयर कर सकते हैं, और अगर नहीं पसंद आता है तो कमेंट में बता सकते हैं कि क्यों पसंद नहीं आ रहा है। सो सेकेंड रिवर है आपकी Gomti. Gomti बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है मैं ये बताते चलता हूँ। Gomti निकलती कहाँ से, पहले तो आप देख लो यूपी हो गया, यूपी के बॉर्डर से निकलती है, यूपी और नेपाल के बॉर्डर पे आपको मिलेगी Gomti. Gomti इंपॉर्टेंट क्यों ये बता देता हूँ। पहली बात तो Gomti में ये याद रखना है कि पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड रिलेशन है इसका, ठीक है। पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट से इसका रिलेशन है। गोमत ताल से निकलती है, गोमत ताल से निकलती है, किस किस के बॉर्डर का, यूपी का बॉर्डर है, यूपी का बॉर्डर है और आपका नेपाल का बॉर्डर है, ठीक है, ये याद रखना है। और गोमत ताल से निकलती है, गोमत ताल का पुराना नाम याद रखना है फुलहर झील है। झील बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखना है। पुराना नाम क्या है गोमत ताल का, फुलहर झील है। तो याद रखना कहाँ से निकलती है, गोमत ताल से निकलती है, फुलहर झील से निकलती है। इसके जस्ट पीछे पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, और पूरा ये जो टाइगर रिजर्व है ये पूरी बॉर्डर पे ही है, ठीक है। नेपाल और आ, क्या बोलते हैं, नेपाल और आ, आपके यूपी के बॉर्डर पे है ये पूरा, तो ये याद रखना है। डिस्ट्रिक्ट क्या है, पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट है। तो होपफुली ये पता चल गया होगा। ओके, तो आ, Gomti रिवर निकलती हुई कहाँ पहुँचती है, ये पहुँचती है, इसके बाद जौनपुर पहुँचती है। जौनपुर मैंने इसलिए डाल दिया क्योंकि अभी मिर्ज़ापुर के चक्कर में आपको जौनपुर तो पता होगा ना, तो एक हो गया। जौनपुर पहुंचती है, जौनपुर से पंद्रह किलोमीटर दूर पे मिल जाती है साई रिवर से। तो याद रखना है Gomti इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इसकी tributaries पूछा जाता है ना, तो इसकी ट्रिब्यूटरी क्या है, क्योंकि इसको आके मिल रही है ना, तो इसकी ट्रिब्यूटरी साई है, ठीक है, साई रिवर है किसकी, Gomti की, याद रखना है। Gomti कहाँ से निकली, यहाँ से निकलते हुए पहुंची जौनपुर, जौनपुर के 15 किलोमीटर के बाद ही मिल जाती है साई रिवर से, ठीक है। उसके बाद ये आगे बढ़ते हुए पहुंच जाती है कहाँ पर, ये मिल जाती है मेन स्ट्रीम गंगा से, ठीक है, मेन स्ट्रीम गंगा से मिल जाती है। मेन स्ट्रीम गंगा से कहाँ पर मिलती है, ये जहाँ पर जगह पर मिलती है वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टेम्पल है, इसलिए मैंने डाल दिया ये मार्कंडे महादेव टेम्पल है, ठीक है। ये याद रखना है कि कहाँ पर मिलती है, मार्कंडे महादेव टेम्पल पे, जहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर जो इनका जो मीटिंग पॉइंट है, जो इनका संगम है, जो इनका कॉन्फ्लुएंस है, ये यहाँ पर किससे मिलती है, Gomti मिलती है किससे? गंगा से, ठीक है। एक बार मैं दिखा देता हूँ। Gomti मिल गई है किससे? गंगा से। कहाँ पर? मार्कंडे महादेव मंदिर, मार्कंडे महादेव वाराणसी के आगे है, गाजीपुर के पीछे है। ये मैप से आपको दिख रहा होगा। ओके, सो Gomti क्लियर हो गई। Gomti में क्या क्या याद रखना है? हाँ, Gomti में क्या याद रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने यहाँ लिख दिया है, हिंदी में नहीं लिखा है, हिंदी वाले लिख सकते हैं, ये क्वेश्चन आया हुआ है। पहली बात तो Gomti Left BANK में एकमात्र ऐसी रिवर है जो प्लेन से निकलती है, मतलब मैदानी क्षेत्र से निकलती है। देखो एक बार बता देता हूँ, यहाँ से आपका शिवालिक खत्म होता है, शिवालिक जैसे ही खत्म होता है तो तराई रीजन शुरू होता है, ठीक है। शिवालिक के पीछे क्या है? शिवालिक के पीछे आपका आ जाता है क्या? लोअर हिमालय या लघु हिमालय आ जाता है। उसके ऊपर आपको मिलेगा ग्रेटर हिमालय बृहद हिमालय मिलेगा। शिवालिक के नीचे फुटहिल्स पे के बाद प्लेन शुरू होता है ना, तो प्लेन जो है, प्लेन से निकलती है क्या? प्लेन से निकलती है आपकी एकमात्र ऐसी रिवर है Gomti, जो कि प्लेन से निकलती है। ये एकमात्र ऐसी रिवर है जो प्लेन से निकलती है। और इसे पानी कहाँ से मिलता है? इसका मतलब वाटर कहाँ से आता है इसमें? मानसून से और ग्राउंड फेड है, ठीक है। मतलब कि भूमिगत जल से और मानसून से जो बारिश होती है उसको इससे मिलता है। बाकी सारी रिवर को कहाँ से मिलेगा? ग्लेशियर से मिलेगा, सारी रिवर को ग्लेशियर से मिलेगा, ठीक है, ये याद रखना है। तो एक Gomti मात्र ऐसी रिवर है जिसको जो प्लेन से निकलती है, पहली बात तो ये पहाड़ों से नहीं आती, मतलब कि किसी रेंज से नहीं आती, ये निकलती है प्लेन से और मानसून से, मानसून से इसको पानी मिलता है और, और भूमिगत जल से मिलता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। और ये क्वेश्चन पूछा कब गया है? ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपी में लोअर सबऑर्डिनेट के एग्जाम में पूछा गया था 2008 में, ठीक है। ये डाल दिया है, मुझे लगा कि इंपॉर्टेंट ही है जानना। ओके, सो थर्ड रिवर अपना स्टार्ट होती है, थर्ड रिवर है शारदा। शारदा से पहले मैं पढ़ा देता हूँ आपको, आपको पढ़ा शारदा से पहले पढ़ा देता हूँ ghaghara, ठीक है। शारदा इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि अभी इस पर डिस्प्यूट था, तो शारदा को थोड़ा सा अच्छे से पढ़ाऊंगा मैं ना। तो शारदा से पहले हम पढ़ते हैं, पढ़ेंगे क्या? ghaghara. पहले ghaghara का कुछ इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। लार्जेस्ट है, मैंने अपने लास्ट में बताया था लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट का मतलब। लार्जेस्ट का मतलब ये होता है कि सबसे ज़्यादा पानी लेकर आती है, वॉल्यूम ऑफ वाटर की बात होती है, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ वाटर की बात होती है। लॉन्गेस्ट का मतलब होता है लेंथ की, ठीक है। तो लेंथ लॉन्गेस्ट क्या है? लॉन्गेस्ट है आपकी यमुना, ठीक है, याद रखना है, लॉन्गेस्ट है यमुना, लार्जेस्ट यही है, ठीक है, ghaghara है लार्जेस्ट। मैं कुछ बता देता हूँ, मुझे उतने अच्छे से तो याद नहीं अभी कि यमुना की शायद लेंथ कुछ थर्टीन हंड्रेड, कुछ थर्टीन एट्टी सिक्स किलोमीटर है और इसकी कुछ थाउजेंड ही है, है ना। तो लॉन्गेस्ट में तो यमुना है, याद रखना है। लॉन्गेस्ट गंगा की ट्रिब्यूटरी क्या है? या गंगा की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है यमुना, और जो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी जो सबसे ज़्यादा पानी लेकर आती है वो है ghaghara. ओके, तो ghaghara कहाँ से निकलती है? ghaghara कहाँ से निकलती है? निकलती है मापचा चुंगो ग्लेशियर, ग्लेशियर का नाम है, तिब्बत रीजन ये, चाइना का तिब्बत रीजन ये, मानसरोवर के पास में है। तो कहाँ से निकलती है? मापचा चुंगो से निकलती है, ग्लेशियर का नाम है। ऐसे एंट्री करती है कहाँ पर? ये निकल आप पहुँचती है नेपाल पे, ठीक है, नेपाल पे निकलती है। नेपाल पे इसका क्या नाम है याद रखना। ghaghara का आपका कुछ दूसरा नाम पूछा जाएगा तो करनाली है, ठीक है, करनाली, करनाली जो भी आपको बोलना है, ठीक है। तो ये कहाँ पर इसका नाम है? नेपाल में इसका नाम है, ठीक है, मैंने लिख दिया, नेपाल से जब आ रही तो इसका नाम क्या है? करनाली है, ठीक है। और ये नेपाल में ही दो उसमें टूट जाएगी, किसमें? डिस्ट्रीब्यूटरी में। अभी ये टूट गई तो डिस्ट्रीब्यूटरी कह रहा है ना, नहीं तो अगर इससे कोई आके मिलता तो क्या कहलाती, ये कहला जाती ट्रिब्यूटरी कहला जाती। सो ये दो डिस्ट्रीब्यूटरी में टूट जाएगी, ठीक है। और कौन कौन सी डिस्ट्रीब्यूटरी ये भी पूछ लेता है, ठीक है। तो कौन कौन सी डिस्ट्रीब्यूटरी है, गिरवा है पहली रिवर, दूसरी क्या है, कौरियाला है। तो करनाली किसमें किसमें टूट गई, कौरियाला में और गिरवा में। और जब यूपी में पहुंची तो फिर से मर्ज हो गई, और जब यूपी में जैसे ही पहुंची और मर्ज हो गई तब इसका नाम ghaghara हो गया, ठीक है। इसके पहले करनाली था, बता दिया मैंने, ठीक है। और ये क्या हो गई, ghaghara हो गई। ghaghara होने के बाद ये इससे शारदा मिल जाती है कहाँ पे, ब्रह्मघाट में। शारदा हम अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। इससे शारदा कहाँ पे मिलती है, ब्रह्मघाट पे मिलती है। यही प्लेन में आने के बाद सरयू नदी भी यही है, ठीक है, याद रखना, सरयू नदी भी यही है। प्लेन में, प्लेन में इसे क्या बोला जाता है, ghaghara सरयू दोनों पूछा जाता है। तो आपसे सरयू पूछा जाए तो सरयू क्या है, ghaghara का ही दूसरा नाम। ओके, सो ये प्लेन में ट्रैवल करते हुए कहाँ पहुँचती है, अयोध्या। ओके, जो अयोध्या ये याद रखना है इसके राइट में है, ठीक है, किसके, आपकी ghaghara रिवर के राइट में पड़ता है अयोध्या। अयोध्या इसलिए अभी इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिस्प्यूट में था ना, राम जन्मभूमि और, और क्या बोलते हैं मंदिर का विवाद जो चल रहा था उसके कारण डिस्प्यूट में था, विवाद में था। तो याद रखना अयोध्या कहाँ पे पड़ता है, राइट बैंक में पड़ता है, किसके, ghaghara के। ओके, ये इससे इसके बाद ये क्रॉस हो जाती है, कहाँ पर निकल जाती है, कहाँ पहुँच जाती है, बिहार में। याद रखना है ghaghara यूपी में गंगा से नहीं मिलती है, बिहार में मिलती है, कहाँ पर, रेवलगंज में, ठीक है, छपरा के पास, यहीं छपरा भी है। तो रेवलगंज, रेवलगंज में किससे मिल जाती है, ये मिल जाती है आपकी मेन रिवर गंगा से, ठीक है, मेन रिवर गंगा से मिल जाती है। ghaghara अब यहाँ से ट्रैवल करते हुए, ghaghara यहाँ से ट्रैवल करते हुए बिहार में एंट्री लेगी, ठीक है, बिहार में एंट्री लेगी और बिहार में ये आरा के पास रेवलगंज में, ठीक है, आरा के पास रेवलगंज में ये किससे मिल जाएगी, अपनी मेन गंगा से मिल जाएगी, ठीक है, मेन गंगा की स्ट्रीम से मिल जाएगी। सो क्या ghaghara कहाँ पे मिलती है, बिहार में मिलती है, ये याद रखना ना, ठीक है। ओके, सो अब थर्ड रिवर देखते हैं। ओके, थर्ड रिवर आपकी क्या है, थर्ड रिवर आपकी Gandak, ठीक है। Gandak अगेन इंपॉर्टेंट है। और Gandak ये सारी एक चीज़ और बता देता हूँ, ये सारी एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है, यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया, ट्रांस बाउंड्री रिवर है, ठीक है। ट्रांस बाउंड्री रिवर का मतलब ये है कि कोई भी रिवर, कोई भी रिवर होगा, आपको रिवर का सबसे पहली बात मैप याद रखना कि कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो ये सब आपको प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। क्या याद रखना कि ये ट्रांस बाउंड्री रिवर है। ट्रांस बाउंड्री रिवर का मतलब है कि ऐसी रिवर जो दूसरे देश से भी आ रही है और अपने देश में एंट्री ले रही है, ठीक है। जैसे कि आपकी शारदा हो गई, ठीक है, देखो ये नेपाल में भी थी, ये भी नेपाल में थी, ये भी नेपाल में, ये भी नेपाल में, ठीक है। तो जो भी बाहर से आ रही हैं और अंदर आ रही हैं, जैसे कि यहाँ पे हम अभी पढ़ेंगे बाद में Mahananda को, कि वो भी बाहर से अंदर आती है। तो जो जो रिवर बाहर से अंदर आएंगी, दूसरे देश से बाहर से अंदर आएंगी, वो सारी की सारी ट्रांस बाउंड्री रिवर कहलाएंगी। तो ये याद रखना है। तो ट्रांस बाउंड्री रिवर, रिवर का नहीं रटना है कि कौन सी रिवर ट्रांस बाउंड्री, ऐसा नहीं है। आप रिवर का मैप याद रखो, अपने आप क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो ये ट्रांस बाउंड्री रिवर है। ओके, तो कहाँ से निकलती है Gandak आपकी, कहाँ से निकलती है Gandak आपकी, नेपाल से ही निकलती है, ठीक है। Gandak निकलती है कहाँ से, <clears throat> ये निकलती है नुबाइन ग्लेशियर से।
नुबाइन हिमाल ग्लेशियर से निकलती है, ओके। और जब ये निकलती है तब वहाँ कहलाती है, नेपाल में क्या कहलाती है, काली गंडक कहलाती है, ठीक है। नेपाल में कहलाती है काली गंडक कहलाती है। और नारायणी भी इसी का नाम है, ये याद रखना है ना, ये इंपॉर्टेंट है, नारायणी भी इसी का नाम है। तो नुबान क्या क्या लिखा है, नुबाइन हिमाल ग्लेशियर से निकलते हुए, नुबाइन हिमाल ग्लेशियर से निकलते हुए काली गंगा के नाम से जानी जाती है, नारायणी नाम से जाने जाते हुए ये पहुंचती है बॉर्डर पे। बॉर्डर पे ये क्या बनाती है, ये बनाती है विसर्प। विसर्प मैंने बताया था इसके पहले, विसर्प काफ़ी अच्छे से समझाया है। तो ये विसर्प बनाते हुए 35 किलोमीटर अराउंड बॉर्डर पे ही चलती है। किसके किसके बॉर्डर पे, बिहार यूपी के बॉर्डर पे चलती है। देन ये पूरी की पूरी एंट्री ले लेती है कहाँ पर, बिहार में एंट्री ले लेती है। देखो पूरी की पूरी विसर्प बनाने के बाद पूरी की पूरी बिहार में आ गई। बिहार में आने के बाद ये पहुँचती है सोनपुर, जो कि पटना के आगे पड़ता है। सोनपुर में ये किससे मिल जाती है, ये आपकी मिल जाती है मेन स्ट्रीम गंगा, ठीक है, गंगा की मेन स्ट्रीम से मिल गई है, ठीक है, ओके। सो ये कहला गई आपकी ट्रिब्यूटरी कहला गई, क्योंकि यह गंगा से आकर मिल गई। कहाँ पर, सोनपुर में, ये इंपॉर्टेंट है। तो ठीक है, ये बता दिया मैंने। तो आपको क्या क्या बता दिया, गंडक बता दिया, आपको बता दिया ghaghara बता दिया, आपको यहाँ पर क्या बता दिया, शारदा भी नहीं पढ़ाया मैंने, Gomti पढ़ा दिया, ठीक है। अब कोसी रिवर देखते हैं। तो कोसी रिवर कहाँ से निकलती है, सो कोसी रिवर निकलती है तिब्बत और नेपाल बॉर्डर से, ठीक है। ये कोसी रिवर पहले अरुण नाम से जानी जाएगी, ये याद रखना है ना। पहले ये अरुण नाम से, कभी अरुण नाम आया तो अरुण भी कोसी है, तो पहले ये अरुण नाम से जानी जाएगी, उसके बाद ये इसका कोसी नाम हो जाएगा, ठीक है, कोसी नाम हो जाएगा। और ये एंट्री लेगी बिहार में, बिहार में एंट्री लेने के बाद ये पूरा कर्व ऐसे बनाएगी, ठीक है, ये पूरा ऐसे कर्व बनाएगी, सी कर्व बनाएगी, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले जो एक रिवर थी वो डायरेक्ट ऐसे एंट्री लेते हुए डायरेक्ट एक कुर्सेला में जाके गंगा से मिल जाती थी, पर अब ऐसा नहीं है, ये शिफ्ट हो चुकी है ऐसे, ठीक है। और इसी यही कारण है कि ये बिहार में बिहार का शोक कहलाती है, क्योंकि बिहार में काफ़ी ज़्यादा तबाही मचाती है, ठीक है। फ्लड प्रोन स्टेट है ये, ठीक है। यहाँ पर कोसी के कारण बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है, बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है, ठीक है। क्यों आती है बाढ़, ये मैं बता देता हूँ। पहली बात तो टेक्टोनिक मूवमेंट के कारण आती है, दूसरा ये इसमें सेडिमेंट काफ़ी ज़्यादा आता है। सेडिमेंट मतलब इसमें अवसाद इतना ज़्यादा आता है कि पानी जो जो आपका ये जो रिवर है ये इतनी ज़्यादा गहरी नहीं है, अवसाद आ जाएगा, जम जाएगा तो इसका गहरापन ख़त्म हो जाएगा, तो पानी जल्दी से बाहर फ्लो करने लगेगा, मतलब बाढ़ आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे। तो अवसाद के कारण ये आ चुकी है, ये इतना ज़्यादा मूव कर चुकी है कि पहले जो इसका ओरिजिनल पाथ था आज उससे अराउंड 115 किलोमीटर शिफ्ट कर चुकी है, वो इतना ज़्यादा शिफ्ट कर चुकी है अवसाद के कारण, ठीक है। और ये अराउंड इक्कीस हज़ार, ठीक है, इक्कीस हज़ार किलोमीटर, आ, ये देखिए इक्कीस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर का जो ये एरिया है इसको पूरा हर साल तबाह कर देती है ये, ठीक है। ओके, सो कोसी का पुराना ना पूरा पहले कोसी जब ओरिजिनेट होगी तो किस नाम से जानी जाएगी, अरुण नाम से। बिहार में एंट्री लेगी, कर्व बनाते हुए ये मिल जाएगी कुरसेला डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, याद रखना है। गंगा से कब मिलती है ये, कहाँ मिलती है? Kursela district, sorry Kursela village का नाम है, डिस्ट्रिक्ट आपका जो लगेगा वो लगेगा कटिहार, ठीक है। कटिहार डिस्ट्रिक्ट में जाके मिल जाती है, कुरसेला जगह पर मिल जाती है, मेन स्ट्रीम गंगा से मिल जाती है। ओके, ये मेन स्ट्रीम गंगा चल रही है आपकी, होपफुली ये समझ में आ गया होगा। ओके, सो लास्ट आपका आती है आपकी Mahananda. ये काफ़ी कम जगह बताया जाएगा और कम जगह बताने का रीज़न ये है कि डायरेक्ट एक्चुअली ये गंगा से नहीं मिलती है। जब ये गंगा पद्मा कहलाने लगती है, कहाँ पर? आ, बांग्लादेश में। बांग्लादेश में जब ये गंगा पद्मा कहलाने लगती है तब ये जाके किससे मिलती है? गंगा से मिलती है, ठीक है। इसलिए ज़्यादातर इसे पढ़ाया नहीं जाता है, फिर भी आपको याद रखना है क्योंकि ओवरऑल इंडिया से ही निकलती है और <clears throat> गंगा से मिलती है। सो इंडिया में कहाँ से निकलती है याद रखना, ये वेस्ट बंगाल है, पहले बता देता हूँ, कई बार ये कन्फ्यूज़न होता है ना। वेस्ट बंगाल आपका यहाँ तक है पूरा, ठीक है, यहाँ तक ये पूरा वेस्ट बंगाल है, ठीक है। सो वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग हिल से, ठीक है, वेस्ट बंगाल में <clears throat> नॉर्थ ऑफ वेस्ट बंगाल निकलती है, इसके नॉर्थ नदर्न पार्ट से एकदम निकलती है, ये दार्जिलिंग हिल कहलाता है। तो दार्जिलिंग हिल से निकलते हुए ये पहले पहुंचती है कहाँ? ये पहुंच जाती है बांग्लादेश। बांग्लादेश और इंडिया की बॉर्डर या बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल की बॉर्डर पे ये पूरा ट्रैवल करते हुए ये पहुंचती है। अगेन वेस्ट बंगाल अंदर आ जाती है, वेस्ट बंगाल इंडिया में जाती है। देन ये बिहार भी जाती है थोड़ा सा, ये भी याद रखना है। देन ये बिहार भी जाती है। स्टेट पूछ सकता है ना कि कौन कौन से स्टेट से आ, निकलती है, ठीक है। जैसे तीस्ता का तो क्वेश्चन आ तक चुका है कि किस किस स्टेट से निकलती है, ठीक है। सो ये कहाँ पर पहुँच गई? वेस्ट बंगाल पहुंची, बिहार पहुंची, again West again West Bengal आई, फिर ये पूरा बांग्लादेश निकल गई। और बांग्लादेश में ये नवाबगंज में जाकर अराउंड यहाँ तीस चालीस किलोमीटर चलती है। तीस चालीस किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद ये नवाबगंज में पद्मा रिवर जो कि गंगा जंगा गंगा है उससे जाकर नवाबगंज में ये मिल जाती है। कहाँ तो कहाँ से निकली? दार्जिलिंग से निकली, ये बांग्लादेश गई, बिहार गई, बांग, ये वेस्ट बंगाल आई, फिर आके आपकी नवाबगंज में पद्मा से मिल गई। होपफुली ये पूरा समझ में आ गया होगा। सो ये हुई Left BANK tributaries, है ना, Left BANK tributaries हो गई। अब इसको मैं बता देता हूँ आपको शारदा रिवर। शारदा रिवर पहली बात तो ये याद रखना है कि कई वीडियो में कई जगह इवन टेक्स्ट में भी आपको शारदा रिवर का ओरिजिन यहाँ से बताया जाएगा। कहाँ से? तिब्बत और उत्तराखंड की बॉर्डर से, लेकिन ये नहीं है। क्यों नहीं है ये बता देता हूँ। अभी न्यूज़ में काफ़ी रिसेंटली काफ़ी डिस्प्यूट चलता रहा होगा, आपने सुना होगा कि क्या बोलते हैं चाइना, नेपाल जो है वो इस इस एरिया को क्लेम कर रहे हैं कि ये नेपाल का है। ये काली रिवर का ही डिस्प्यूट था, ठीक है, याद रखना। पहली या, ये मैं बता देता हूँ, शारदा जो रिवर है, शारदा रिवर के कितने नाम हैं? काली, काली गंगा और महाकाली, ये याद रखना, ये शारदा का ही आ, का ही नाम है, ठीक है। ये काली गंगा, काली और महाकाली, सबसे इंपॉर्टेंट है काली, ठीक है। पूरे डिस्प्यूट में काली रिवर, काली रिवर चला है, तो शारदा का ही नाम क्या है? काली। सो काली रिवर का ओरिजिन इंडिया क्या मानता है? काला पानी मानता है। अब देखो ट्रीटी ऑफ सुगौली का नाम सुना होगा, इसमें काफ़ी बार आई है, ये मैं थोड़ा सा करंट बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है, अब तो ये पूछा ही जा सकता है। तो ट्रीटी ऑफ सुगौली में ये बोला गया था कि जहाँ से भी शारदा रिवर निकलती है, जहाँ से भी काली रिवर निकलती है, उसके राइट का जो पार्ट होगा वो नेपाल का होगा। ओके, जो राइट का पार्ट होगा वो नेपाल का होगा, जो वेस्ट का पार्ट होगा वो इंडिया का होगा। तो अगर आपको कहीं कोई बताता है कि ये वाला पार्ट यहाँ से निकलती है शारदा रिवर या काली गंगा या काली रिवर यहाँ से निकलती है, तो इसके राइट का पार्ट नेपाल का होगा। इसका मतलब ये ट्रायंगुलर रीजन पूरा किसका हो जाएगा, ट्रायंगुलर रीजन पूरा नेपाल का हो जाएगा। लेकिन नहीं, इंडिया का स्टैंड ये है कि जो शारदा रिवर या काली गंगा या काली रिवर निकलती है वो काला पानी से निकलती है। तो काला पानी के राइट का जो पार्ट है वो तो नेपाल का है ही, काला पानी के जो राइट का पार्ट है वो नेपाल का ही है। तो याद रखना शारदा का ओरिजिन हमेशा कभी भी पेपर में है तो काला पानी है, ये वाला एरिया नहीं लिखना है ये। और ये वाला एरिया क्या है ये बता देता हूँ, लिम्पियाधुरा एरिया है ये, ठीक है, लिखा नहीं है, लिख लेना। जहाँ से नेपाल मानता है कि शारदा रिवर निकलती है, ठीक है, लिम्पियाधुरा से मानता है, और ये कहता है कि लिम्पियाधुरा के जो भी राइट का पार्ट है वो हमारा है, मतलब ये वाला रीजन वो क्लेम करता है, ठीक है। लेकिन इंडिया कहता है कि काला पानी से निकलती है और ये काला पानी के राइट का तो तुम्हारा पहले से ही है। तो याद रखना शारदा रिवर कहाँ से निकलती है, काला पानी से निकलती है। शारदा रिवर का दूसरा नाम है काली गंगा। अगर इसको डिटेल में जानना है तो मैंने एक वीडियो करंट अफेयर पे बनाया था, उसको मैं लिंक में डाल दूंगा, आप उसे देख लेना, ठीक है। तो शारदा रिवर ऐसे निकलते हुए इंडिया से निकलती है, इस वाली रीजन से निकलती है, काला पानी रीजन से। यहाँ पर, यहाँ पर एक दर्रा है, वो आप बताना, बता सकते हो कमेंट में कि कौन सा दर्रा है। ओके, यहाँ से निकलती है, नेपाल में जाती है, नेपाल से ये दोबारा इंडिया में आ जाती है, और ये ब्रह्म घाट में किससे मिल जाती है आपकी, ये मिल जाती है मेन स्ट्रीम ghaghara से मिल जाती है, ठीक है, मेन स्ट्रीम ghaghara से मिल जाती है। सो ghaghara की ट्रिब्यूटरी क्या हो गई, ghaghara की ट्रिब्यूटरी हो गई शारदा या काली गंगा या काली रिवर हो गई, ठीक है। काली रिवर याद रखना है, शारदा के साथ काली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काली गंगा और काली ये दोनों इंपॉर्टेंट है, महाकाली उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो होपफुली ये सब मैंने बता दिया है। इसका पूरा PDF मैंने सारा कुछ पढ़ा दिया है, जो भी इसमें था, जैसा भी था, साई पढ़ा दिया आपको, कोसी पढ़ा दिया आपको, और यहाँ से Mahananda भी पढ़ा दिया है। तो सारा ये वीडियो पूरा का पूरा वीडियो मैंने कंप्लीट कर दिया है। अभी इसका जो, इसका जो PDF है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। अभी टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ना वो काम नहीं करता क्रोम पे, मतलब जब यूट्यूब पे मैं इसको डालता हूँ ना लिंक डिस्क्रिप्शन में तो वो काम नहीं करता। तो उससे क्या है कि आप टेलीग्राम में जाके वे फॉरवर्ड, जो ये मेरे चैनल पे जो फोटो लगी है ना वही चैनल उस पर भी लगी है टेलीग्राम के, तो आप वे फॉरवर्ड सर्च करना और अगर सेम फोटो दिखे तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। अभी तो सब्सक्राइबर बहुत कम है, तेईस चौबीस हैं शायद। तो वहाँ पर आपको ये पूरा PDF मिल जाएगा, पूरा नोट्स के नोट्स मिल जाएगा जो मैंने, जिससे मैंने बढ़ाया है, ठीक है। एक चीज़ और बतानी थी, ये छूट गया था, पेरिनियल रिवर। देखो एक और क्वेश्चन बनता है कि आ, ये लास्ट है, ठीक है, मैंने सब कुछ कवर कर दिया है। इनमें से कौन कौन सी पेरिनियल रिवर है या बारहमासी रिवर है? तो सिंपल सी बात है, देखो बारहमासी रिवर वो वाली कहलाती हैं जिनमें बारह महीने पानी बहता है और बारह महीने पानी उन्हीं में बहता है जिनका ओरिजिन बेसिकली कहाँ से है, या तो हिमनद से है, ग्लेशियर से है, या आ, या पूरे इस रेंजेस से, मतलब ये जो पूरी रेंजेस बर्फ़ से ढकी रहती है ना, उन रेंजेस से जो भी रिवर निकलेगी तो वो अपने आप पेरिनियल या बारहमासी रिवर होगी। तो एक क्वेश्चन आया था कि यमुना जो है क्या वो बारहमासी है? तो यमुना ही क्यों पूछा गया? क्योंकि यमुना जब दिल्ली के पास आती है ना तो काफ़ी ज़्यादा ये पॉल्यूटेड हो जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, उत्तर प्रदेश PSC में था ये क्वेश्चन, ठीक है, ये याद रखना है, उत्तर प्रदेश PSC का क्वेश्चन है, उसमें ये पूछा हुआ था कि यमुना जो है क्या वो बारहमासी रिवर है? तो इसलिए पूछा था क्योंकि यमुना यहाँ पर आके ऑलमोस्ट डेड हो जाती है, ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाती है, तब भी वो बारहमासी रिवर है। क्यों? क्योंकि उसका ओरिजिन कहाँ से होता है? यहाँ से होता है। और आ, मैंने बता दिया बारहमासी रिवर कौन सी होती है, ठीक है। यहाँ पर इसलिए पूछा जाता है कि इतनी ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाती है, पॉल्यूटेड क्यों हो जाती है? इंडस्ट्रियल वेस्ट पूरा उसी में डिस्चार्ज किया जाता है, जो भी इंडस्ट्री का कचरा निकलता है वो पूरा डिस्चार्ज किया जाता है। मैं एक बार यहाँ पर भी दिखा देता हूँ आपकी, ये देखो, ये आपकी यमुना है, ठीक है। यमुना ऐसे निकलती है, यहाँ से कहाँ पर पहुँचती है? दिल्ली में, ये दिल्ली है, ठीक है। ये दिल्ली में जब पहुँचती है तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाती है। तो यमुना याद रखना है पेरिनियल रिवर है, ठीक है, ये भी याद रखना है। और यहाँ पे ये इतना ज़्यादा पॉल्यूटेड क्यों होती है? क्योंकि इसका इंडस्ट्रियल वेस्ट के कारण होती है पॉल्यूटेड, ठीक है। तो पेरिनियल वो सारी रिवर होंगी जो कहाँ से निकलेंगी? आ, ये निकलेंगी हिमनद से पानी लेंगी अपना, या हिमालय से जो भी बर्फ़ है उनके कारण इनको पानी मिलेगा, वो सारी की सारी पेरिनियल है, बारहमासी कहलाएंगी। तो ठीक है, गंगा भी पेरिनियल है आपकी, सॉरी हाँ, गंगा भी आपकी पेरिनियल है, यमुना भी पेरिनियल है, ठीक है। होपफुली ये समझ में आ गया होगा। ओके।